ऐसे अन्य प्रश्नों को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करें।
प्रश्न, विज्ञान केंद्र क्या है? उत्तर कृषि विज्ञान केंद्र ऐसी संस्थाएँ हैं जो किसानों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने से लेकर विभिन्न कृषि उत्पादन प्रणालियों के अंतर्गत नई तकनीक, बीज एवं रोपण सामग्री का किसानों के खेत पर परीक्षण आदि करने तक के कार्य करती है। केंद्र सरकार का लक्ष्य देश के सभी जिलों में कम से कम एक कृषि विज्ञान केंद्र बनाने का है। प्रश्न, सन उन्नीस सौ चौहत्तर की प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ की गई थी? उत्तर, सन उन्नीस सौ चौहत्तर की प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना पांडिचेरी में की गई थी। प्रश्न, भारतीय कृषि अनुसंधान पूसा का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर, नई दिल्ली। प्रश्न, भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई? उत्तर, एक अप्रैल 1905। प्रश्न, मध्य प्रदेश में देश की कितनी नदियाँ बहती है? उत्तर, इनमें से सबसे बड़ी नर्मदा और उसके बाद ताप्ती आती है। मध्य प्रदेश पाँच प्रमुख नदी घाटियों में आता है। राज्य का उत्तरी भाग गंगा बेसिन के भीतर पड़ता है, जहां बेतवा, चंबल और सोन बहते हैं। गंगा बेसिन के दक्षिण में नर्मदा बेसिन है, जो सतह क्षेत्र द्वारा दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। प्रश्न, नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा क्यों माना गया है? उत्तर, नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा क्यों कहा गया है? मध्य प्रदेश के कई छोटे बड़े शहर इसके किनारे बसे हैं। अपने उद्गम स्रोत अमरकंटक से लेकर खंभात की खाड़ी, गुजरात तक के मार्ग में यह नदी मध्य प्रदेश की धरती को अपने जीवनदायक जल से अभिसिंचित करती है। फलस्वरूप इसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा गया है। प्रश्न, कृषि विज्ञान केंद्र को आर्थिक सहायता कौन देता है?
उत्तर कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि विज्ञान केंद्र के वी के योजना। के वी के योजना को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीआर कृषि शोध एवं शिक्षा विभाग डै के तहत शत प्रतिशत केंद्रीय वित्त पोषण के ज़रिए। प्रश्न, कृषि विज्ञान के जनक कौन है? उत्तर भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन या नॉर्मन बोरलॉग है। प्रश्न, कृषि विज्ञान केंद्र की संख्या कितनी है? उत्तर कृषि विज्ञान केंद्र कृषि विज्ञान केंद्रों की संख्या दिल्ली शून्य एक, हरियाणा अठारह, राजस्थान चवालीस, अटारी, जोनड़ी, कानपुर छियासी कृषि विज्ञान केंद्र। प्रश्न कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? उत्तर वर्ष 1974 में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र, पुडुचेरी, पांडिचेरी की शुरुआत। वर्ष 1975 में कृषि अनुसंधान सेवा और कृषि वैज्ञानिक भर्ती मंडल की प्रश्न, कृषि केंद्र कैसे खोले? उत्तर को अधिकारी से हरी झंडी मिलने के बाद कृषि केमिकल बेचने का लाइसेंस लेने के लिए जिला कृषि अधिकारी के यहाँ ऑनलाइन आवेदन करना होगा। यहाँ से लाइसेंस मिलने के बाद इफ्को में एक लाख रुपए बतौर सिक्योरिटी मनी जमा करके आप अपना केंद्र शुरू कर सकते हैं। प्रश्न कृषि विज्ञान को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? उत्तर कृषि विज्ञान कृषि विज्ञाना मीनिंग इन इंग्लिश। कृषि विज्ञान प्राकृतिक, आर्थिक और सामाजिक विज्ञान आदि को समेटे हुए एक बहुविषयक क्षेत्र है। प्रश्न, स्थिति विज्ञान केंद्र कितने स्थित है? उत्तर पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र भारत के कर्नाटक राज्य की राजधानी बेंगलुरु में स्थित है। इस संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में पर्यावरण और वन मंत्रालय के अंतर्गत हुई थी। प्रश्न, राष्ट्रीय कृषि शोध परियोजना कब शुरू हुई?
उत्तर वर्ष उन्नीस सौ उनासी में प्रयोगशाला से खेत तक कार्यक्रम और राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना एनएआरपी की शुरुआत। प्रश्न राजस्थान में कुल कितने केवीके हैं? उत्तर राजस्थान के लगभग चवालीस केवी के सुधार और अंतिम रूप देने हेतु सुझावों के साथ चर्चा के लिए वर्ष 2020 की अपनी कार्य योजनाएँ प्रस्तुत करेंगे। कार्यशाला में केवीके राजस्थान के कुल चवालीस वरिष्ठ वैज्ञानिक और प्रमुख। प्रश्न कृषि की कितनी शाखाएँ हैं? उत्तर कृषि संबंधी कृषि विज्ञान की शाखाएँ, हॉर्टिकल्चर फल फूल एवं सब्जियों का अध्ययन, सिल्वीकल्चर वन कृषि का अध्ययन, सेरीकल्चर सिल्क, रेशम का उत्पादन संबंधित अध्ययन, आर्बोरिकल्चर वृक्षों तथा झाड़ियों का अध्ययन, पोमोलॉजी फल। प्रश्न, कृषि विज्ञान की कितनी शाखाएँ हैं? उत्तर एग्रोनॉमिक्स एग्रोनॉमिक्स, भूमि व फ़सलों का प्रबंधन का अध्ययन इस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। एग्रोस्टोलॉजी एग्रेस्टोलॉजी, घासों के अध्ययन का विज्ञान। एपीकल्चर एपिकल्चर, व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन हेतु किया जाने वाला मधुमक्खी या मौन पालन कार्य।